शारुख खान इस साल की शुरुवात में दो ब्लॉक बस्टर देने के बाद एक नए अंदाज में दिखने के लिए तयार है शारुख के फिल्म डंक की अगले महीने सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है जन्वरी में किंखान की पठान आई थी और सितंबर में जवाद दोनों ने ही बॉक्स ओफिस पर तूफान ला दिया दोनों फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर जम कर नोट छापे एक बर फिर से शारुखा नए अंदाज में नज़र आएंगे और अपने फैंस को दिवाना बनाएंगे डंकी में ड्रॉप वन टीजर जारी हो चुका है और हाल ही में इसका नया गाना लुट पुट गया रिलीज भी हुआ फिल्म में तापसी पन्नू ने मन्नू नाम का करदार निभाया है वहीं विकी कौशल सुखी की भूमिका में है अब मुकेश शाबड़ा ने फिल्म को लेकर कहा है कि अगर दर्शकों ने थ्री इडियेट्स का आनंद लिया है तो डंकी उससे 100 गुना आगे निकल जाएगी कास्टिंग निर्दैशक मुकेश शाबड़ा का कहना है कि राजकुमार रानी की डंकी का काम करना एक अविश्मर्णी अनुभव रहा है इंडिन एक्सप्रेस कॉम के साथ इंटर्व्यू में मुकेश शाबड़ा कहते हैं जब मैंने डंकी के स्क्रिप्ट पढ़ी तो मैं दंग रह गया अगर आपको थ्री डेट्स पसंद है तो यह उसे 100 गुना बहतर होगी जब भी मैंने स्क्रिप्ट पर ही मैं रोया हूँ हर बार फिल्म सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी यह फिल्म निर्मान का सबसे शुधरूप है जैसे हम आनंद रिदेकेश मुखर जी की फिल्म में दो आखें बारा हाथ को याद करते हैं उसी तरह आप आने वाली कई पर टुकरा इसे महसूस करता है